Hello students, welcome to the another amazing session of Shakti Batch. आज हम केमिस्ट्री में क्या पढ़ने वाले हैं मैम? I hope आप सभी एक्साइटेड हैं क्योंकि आज जो हम डिस्कस करने वाले हैं उस टॉपिक का बहुत ज़्यादा वेटेज है और बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक भी है। सो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, मैम है तो हम हर चीज़ एकदम साथ कवर करेंगे, राइट? यस। आज हम क्या डिस्कस करने वाले हैं? आज हम acids, bases and salts के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलो यार आज का ये अमेजिंग सेशन स्टार्ट करते हैं। तो इससे पहले मैम आपको कुछ प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस दिखाना चाहेंगी कि जो हम पढ़ने वाले हैं वो हम डे टू डे लाइफ में कहाँ देखते हैं। हमेशा हर किसी ने एक्सपीरियंस किया है पर कभी ये क्वेश्चन नहीं किया कि ऐसा होता क्यों है। तो चलो आज उसी के बारे में बात करते हैं। अगर आप यहां पर देखोगे तो ओके, हम शुरू से शुरू करेंगे। एक बेस है आपके पास, एक एसिड है आपके पास में, दोनों रिएक्ट करते हैं तो क्या होता है मैम? न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन होती है। क्या होता है? न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन होती है। हम सभी पढ़कर आते हैं, एट नाइन्थ में हमने पढ़ा है कि जब एक एसिड एक बेस के साथ रिएक्ट करता है तो बनता है सॉल्ट एंड वाटर। यस, और इसी रिएक्शन को कहा जाता है neutralisation reaction. Yes yes ma'am, इतना तो हमें पता है। आज हम इसी की डिटेल डिस्कशन करने वाले हैं कि ACIDS किस किस टाइप के होते हैं, BASES किस किस टाइप के होते हैं, सॉल्ट्स किस किस टाइप के होते हैं। अगर आप ध्यान से देखो तो यहां पर कलर में चेंज आ रहा है। कभी सोचा कि मैम कलर में चेंज कैसे आ रहा है, हमें कैसे पता चलेगा कि एक न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन कंप्लीट हो चुकी है? तो इन सभी के बारे में आज के सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं, राइट? यस, आगे देखते हैं। आगे अगर आप देखोगे, जंक फूड खाते हो? बिल्कुल खाते हो। दर्द होती है, एसिडिटी होती है? यस होती है। तो मम्मा क्या करती हैं? मम्मा कुछ कुछ पिलाती हैं और भाई बिल्कुल सही हो जाते हैं। कैसे हुए? Because वहां पर मम्मा ने आपको क्या पिलाया बच्चे? वहां पर मम्मी ने आपको एक बेस, कोई बेस था वो जिसकी वजह से जो आपके पेट में एसिडिटी, एसिड क्रिएट हुआ था, वो बेस ने उसको न्यूट्रलाइज किया और आपको रिलीव्ड फील हुआ, राइट? तो ये डे टू डे लाइफ में होता है, पर कभी सोचा नहीं कि ऐसा क्यों होता है, राइट? आज सोचेंगे। यस, मम्मी के सामने ये बता भी सकते हो कि एसिड था, आपने मुझे बेस पिलाया इसलिए न्यूट्रलाइजेशन हो गया, and she will be also happy, right? Yes. तो चलो यार ये समझ आया। आगे देखो, कभी किसी एंट ने या बी ने स्टिंग किया है, काटा होगा और ऐसे एक स्वेलिंग हो गई होगी थोड़ी सी। यस मैम, कभी सोचा कि वो क्यों होती है? क्योंकि एंट स्टिंग या फिर बी स्टिंग में बच्चे आपके एक एसिड होता है जिसे हम फॉर्मिक एसिड कहते हैं। एक और एसिड भी होता है जिसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, बट ज्यादा अमाउंट में फॉर्मिक एसिड होता है, राइट? यस। अब उस एसिड को न्यूट्रलाइज करने के लिए जो आप ऑइंटमेंट लगाते हो वो एक बेस होता है और न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन होती है और आपका जो स्वेलिंग है वो ठीक हो जाता है। यस, तो यानी कि वहां पर भी हो रही है क्या?
Neutralisation reaction. Yes yes, तो यार डे टू डे लाइफ में ये रिएक्शंस बहुत सारी जगह होती है, बट हम कभी नोटिस नहीं करते हैं। तो चलो अब ये स्टडी स्टार्ट करते हैं कि ऐसा होता क्यों है, राइट? Yes ma'am. तो चलो बच्चे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये तो हम डिस्कस कर ही चुके हैं, अब हम आपको यहां पर बताएंगे कि जब भी जब भी एक एसिड रिएक्ट करेगा एक बेस के साथ में तो आपको मिलेगा salt and water. Perfect ma'am, ये हमें पता है। कोई एग्जाम्पल के साथ समझाएं? चलो एक एग्जाम्पल के साथ समझाते हैं। एसिड ले लिया H C L, base ले लिया N A O H और हमें मिल गया N A C L plus water, right? N A C L क्या है मैम? ये एक सॉल्ट है, राइट? कोई दिक्कत? परफेक्ट। तो ये तो हम पढ़कर आए हैं। अब हम समझने वाले हैं, डिटेल डिस्कशन करेंगे पहले एसिड का, फिर बेस का, फिर सॉल्ट्स का। ऑल्सो हम इंडिकेटर्स के बारे में भी कुछ स्टडी करेंगे। तो ये सब क्या है, स्टेप बाय स्टेप जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे आपको समझ आएगा। तो चलो यार, ओके, यहाँ पर एक और एप्लीकेशन है। जब भी आप फील्ड्स देखोगे तो क्या होता है कि फार्मर्स अपनी फील्ड में बहुत सारे फर्टिलाइजर्स और सब चीज़ें स्प्रे करते हैं। अब क्या है, हर क्रॉप को एक पर्टिकुलर क्या चाहिए, पी एच पे सॉइल चाहिए ग्रो होने के लिए, राइट। अब उनको जब एक पर्टिकुलर पी एच चाहिए होता है तो यानी कि उन्हें उनकी एसिडिटी या तो बढ़ानी या डिक्रीज करनी पड़ती है, और इसी के अकॉर्डिंग वो अलग अलग पेस्टिसाइड्स, फर्टिलाइजर्स यूज करते हैं ताकि उनके सॉइल का पी एच उस क्रॉप के ग्रो होने के हिसाब से सेम हो जाए, राइट। यस, तो यानी कि वहां पर फार्मर्स भी न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन को यूज कर रहे हैं। परफेक्ट, ठीक है मैम, अब हम पढ़ने के लिए तैयार हैं। तो एक substance which have sour taste, बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चे, ये ये लाइन आपको पता होनी चाहिए कि एक एसिड क्या होता है which has a sour taste. Acid का बच्चे सॉर टेस्ट होता है, बेस का क्या टेस्ट होता है वो हम बेस में पढ़ेंगे, but this is very important. इससे क्वेश्चन आता है तो आपको ये टेस्ट पता होना चाहिए। टेस्ट करना मत, बस पता करना, मतलब याद करना कि सॉर टेस्ट होता है, ठीक है ma'am. And it turns blue litmus red. अब लिटमस पेपर होता है, एक लिटमस पेपर होता है जो रेड कलर का भी होता है और ब्लू कलर का भी होता है। तो जो आपका एसिड होगा वो रेड लिटमस पेपर पे कोई असर नहीं दिखाएगा, लेकिन अगर आपने ब्लू लिटमस पेपर उसमें डाला तो वो उस ब्लू को रेड में कन्वर्ट कर देता है। क्लियर है? Yes ma'am. Is called an acid according to the modern concepts. यानी कि देखा एक ही लाइन में हमने दो इंपॉर्टेंट चीजें पढ़ ली हैं। परफेक्ट, आगे देखो बेटा, आगे है क्लासिफिकेशन ऑफ ACIDS. अब आप ACIDS को क्लासिफाई तो करोगे ही, यस, तो चलो अब उस क्लासिफिकेशन के बारे में बात करते हैं। अगर आप ACIDS को क्लासिफाई करते हो तो एक तो आप उनकी डिपेंडिंग, ये डी है, आप उसको उनकी स्ट्रेंथ के ऊपर क्लासिफाई कर सकते हो कि वो एक स्ट्रॉन्ग एसिड है या फिर एक वीक एसिड है।
स्ट्रॉन्ग ACIDS होते हैं, वीक ACIDS होते हैं। अब ये किस पे डिपेंड करते हैं, ये डिस्कशन हम करने वाले हैं। ये डिपेंड करता है कि कितना H plus वो लूज कर रहा है। धीरे धीरे आएंगे, स्टेप बाय स्टेप हर चीज समझेंगे। परफेक्ट। नेक्स्ट बेटा हम डिपेंड करता है वो सोर्स के ऊपर। आपने सुना होगा कि दो टाइप के ACIDS होते हैं, ऑर्गेनिक ACIDS भी होते हैं, इनऑर्गेनिक ACIDS भी होते हैं। मोस्टली जो आपको H C L, H two S O four, H N O three ये सब ACIDS पता हैं, ये सभी इनऑर्गेनिक ACIDS हैं। ऑर्गेनिक ACIDS कौन से होते हैं इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि कई बार क्वेश्चन ऐसे आ जाता है कि आपको ACIDS दे दिए जाएंगे और पूछा जाएगा कि इनमें से कौन सा ऑर्गेनिक एसिड है या फिर कौन सा इनऑर्गेनिक एसिड है, तो ये चीज भी हमें पता होनी चाहिए। Next is depending on the concentration. Concentration क्या है? कॉन्सेंट्रेशन वर्ड हम बेटा पढ़ चुके हैं, आपको पता है जब हमने मोलारिटी मोलालिटी सब पढ़ा था तो एक्चुअल में था क्या, एक सॉल्वेंट के अंदर सल्यूट कितना है वो कॉन्सेंट्रेशन होती है, राइट? यस। अब कॉन्सेंट्रेटेड ACIDS भी हो सकते हैं जहां पर आपके एसिड, that is इस बार एसिड सल्यूट होगा, और जो आपका सॉल्वेंट है उसके अंदर जब बहुत सारा एसिड होगा तो वो क्या हो जाएगा, कॉन्सेंट्रेटेड एसिड हो जाएगा, और अगर बहुत सारा सॉल्वेंट है और थोड़ा सा एसिड है तो वो डाइल्यूट ACIDS हो जाते हैं, राइट? यस। तो यानी कि जो चीजें पढ़ चुके हैं ना वही चीजें हम वापस आ रही हैं। क्लियर है? परफेक्ट। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट अगर हम देखें तो स्ट्रेंथ के ऊपर डिपेंड करता है, और कैसे करता है अब इसके बारे में बात करते हैं। Strength of an acid means to what extent dissociation of an acid takes place in the solution, this is known as the degree of dissociation, और इसको रिप्रेजेंट किया जाता है अल्फा से। अब मैं आपको इस चीज को समझाती हूँ। अब देखो यार, जैसे कि आपके पास में एच सी एल है, आपने एच सी एल को मान लो एच सी एल है आपके पास में, जब एच सी एल को आपने कोई एक्वस सोल्यूशन में डाला तो वो क्या हो जाएगा, एक्वस सोल्यूशन में डालोगे तो वो H plus ion और Cl minus ion के अंदर कंप्लीटली डिसोसिएट हो जाएगा, राइट? यस। यानी कि इनिशियली अगर ये वन मोल था तो ये कुछ भी नहीं रहेगा और ये पूरा जीरो हो जाए और ये भी वन मोल बन जाए और ये भी वन मोल बन जाए, तो ये इसका डिग्री ऑफ डिसोसिएशन है। और यहां हम कहेंगे कि इसका जो डिग्री ऑफ डिसोसिएशन है वो हंड्रेड परसेंट है, अल्फा यहां पर हंड्रेड परसेंट है, ठीक है। ये होते हैं बेटा स्ट्रॉन्ग ACIDS, ठीक है, जो कंप्लीटली डिसोसिएट हो जाते हैं, which are good electrolytes. याद है हमने इलेक्ट्रोलाइट्स के बारे में बात की थी, good electrolytes, bad electrolytes, weak electrolytes, yes ma'am. तो ये क्या है बेटा, गुड इलेक्ट्रोलाइट्स हैं क्योंकि ये कंप्लीटली डिसोसिएट हो रहे हैं। अब अगर आप यहां पर देखो, मान लो कि मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया C H three C O O H का। C H three C O O H जो एसिड है ये बहुत ही वीक एसिड होता है, तो ये कंप्लीटली डिसोसिएट नहीं होता। तो अब क्या होगा, यहां पर अगर आप देखोगे तो ये C H three C O O minus plus H plus में डिसोसिएट होगा, लेकिन कंप्लीट डिसोसिएशन नहीं होगा। तो यानी कि इनिशियली जब आपका T is equal to zero time था तो let us से ये वन मोल था, तो यहां पर कुछ भी नहीं था, नहीं मैम। अब मैं कहती हूं कि कुछ थोड़ा बहुत डिसोसिएशन हुआ है, let us से उसका डिग्री ऑफ डिसोसिएशन अल्फा है, ठीक है। तो अब यहां पर कुछ one minus alpha, alpha part जो है वो डिसोसिएट हुआ है, तो वन में से उसको सब्ट्रैक्ट करेंगे, yes ma'am, T is equal to T time पे, और यहां पर ये टी, यहां पर ये अल्फा बनेगा, यहां पर ये अल्फा बनेगा और यहां पर ये भी अल्फा बनेगा। तो आप एक चीज देख रहे हो कि जो वीक ACIDS हैं वो कंप्लीटली डिसोसिएट नहीं होते हैं, जो स्ट्रॉन्ग ACIDS होते हैं वो कंप्लीटली डिसोसिएट होते हैं, राइट। यस, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, आपको पता होना चाहिए। अल्फा यहां पर डिग्री ऑफ डिसोसिएशन होता है। अल्फा की वैल्यू बेटा कुछ भी हो सकती है, sixty percent, eighty percent, twenty percent, कुछ भी हो सकती है। तो जब मान लो सिक्सटी परसेंट है तो आप अल्फा को बोलोगे, जैसे यहाँ पर वन है तो अगर आपका सिक्सटी परसेंट डिसोसिएशन है तो आपके अल्फा की वैल्यू ज़ीरो पॉइंट सिक्स होगी, यहाँ पर अल्फा की वैल्यू ज़ीरो पॉइंट एट होगी, यहाँ पर अल्फा की वैल्यू ज़ीरो पॉइंट टू होगी, ठीक है। तो इस तरीके से आप डिग्री ऑफ डिसोसिएशन लिखते हैं। क्लियर है? इतना समझ आया है तो बहुत अच्छे हैं, हाँ, बहुत अच्छा। हमें इतना ही समझना है कि एक स्ट्रॉन्ग एसिड और एक वीक एसिड को हम कैसे डिफरेंशिएट कर सकते हैं। आप ऐसे भी याद कर सकते हैं कि जो एक स्ट्रॉन्ग एसिड है वो एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट होता है, वो कंप्लीटली डिसोसिएट होता है अपने आयंस में, जबकि एक वीक एसिड जो होता है वो कंप्लीटली डिसोसिएट नहीं होता। इनफैक्ट यहाँ पर एक ऐसे इक्विलिब्रियम का काइंड ऑफ साइन होता है क्योंकि कंप्लीट डिसोसिएशन नहीं हुआ है। क्लियर है? परफेक्ट। आगे बढ़ते हैं बेटा। आगे अगर हम देखें तो the degree of dissociation is responsible for the concentration of the hydronium ion. Yes, degree of dissociation H plus ions कितने मिल रहे हैं वो डिग्री ऑफ डिसोसिएशन पे ही तो डिपेंड कर रहा है। Yes ma'am, right. High the concentration of dissociation gives higher H three plus ions. Depending on the degree of dissociation and hydronium ion concentrations, acids may be of the following types. ये सारी चीजें हम डिस्कस कर चुके हैं, बस अब आपके सामने थियोरी के फॉर्म में ये लिखी हुई है। एक स्ट्रॉन्ग एसिड कौन सा होगा? अभी आप सभी को पता है कि एक स्ट्रॉन्ग एसिड मैम वो होगा जो कंप्लीटली डिसोसिएट होगा, जिसका degree of dissociation hundred percent होगा, right. These ionize completely in their aqueous solution. बेटा एक्वस सोल्यूशन बड़ा इंपॉर्टेंट वर्ड है, एक्वस सोल्यूशन में वो कंप्लीटली डिसोसिएट होते हैं, yes ma'am, and hence produce a large number of a large number of hydronium ion, यानी कि H three O plus ions, that is have high degree of dissociation, right. Yes ma'am. Next examples आपके सामने है, H C L, H two S O four, H N O three, हमें पता भी है, कोई दिक्कत नहीं है, राइट। Yes ma'am, perfect. आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट अगर आप देखो तो next is your weak acids. बेटा अब हम वीक ACIDS की बात करते हैं। वीक ACIDS में क्या है, these ionize partially. Again example याद करो C H three C O O H का, जहां पर आपका कंप्लीट डिसोसिएशन नहीं होता, वो वीक इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं। Yes ma'am, right. Partially in their aqueous solution and hence produce small Number of hydronium ions, showing lesser degree of dissociation in their solutions, both as molecules are present. यानी कि आपका जो C H three C O O H है वो भी एग्जिस्ट करेगा और C H three C O O minus और हाइड्रोनियम आयन भी एग्जिस्ट करेगा, राइट। यस, तो इतना क्लियर है तो बहुत बढ़िया है बेटा। इसके एग्जाम्पल्स आपके सामने हैं, एसिटिक एसिड जिसका हमने एग्जाम्पल लिया भी, फॉर्मिक एसिड, आपको इनके नाम और इनके बेटा फॉर्मूलाज जो हैं वो दोनों पता होने चाहिए। फॉर्मिक एसिड जो होता है वो H C O O H होता है, तो it is important कि आपको इनके फॉर्मूलाज भी पता होने चाहिए, ये इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज है, राइट। यस, तो जो एग्जाम्पल्स में लिखे हैं वो जरूर याद कर लेना, बाकी अगर नहीं हो रहे हैं नो प्रॉब्लम, लेकिन ये जो लिखे हैं यहाँ पर उन्हें जरूर याद करना। क्लियर? परफेक्ट। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। Next is depending on the source, organic acid है या फिर इनऑर्गेनिक एसिड है, अब इसकी बात करेंगे, राइट। यस, तो depending on the sources they can be classified as organic और inorganic acids. Organic acids. Organic acids are those which are obtained from plants or animals. Plants या animals से मिलने वाले जो acids होते हैं उन्हें कहा जाता है organic acids। ठीक है मैम, क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। और ये naturally occurring substances से मिलते हैं। एक बहुत important चीज, जो naturally occurring substances से चीजें मिलती हैं उन्हें कहा जाता है organic acids. Clear. Next देखो, these acids are generally weak acids. बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, इसको मार्क कर लेंगे कि ये एसिड्स जो होते हैं ये वीक एसिड्स होते हैं। ऑर्गेनिक एसिड्स आपके वीक एसिड्स होते हैं, right, and do not ionize completely. Weak acid सुनते ही मुझे पता लग जाना चाहिए कि डिसोसिएट तो कंप्लीट नहीं होंगे। स्ट्रॉन्ग एसिड वो होते हैं जो कंप्लीटली डिसोसिएट होते हैं और वीक वो होते हैं जो कंप्लीटली नहीं होते, right. Yes ma'am. In the solution and hence their ions as well as undissociated molecules in the solution. हाँ, यहां पर अगर आप कोई भी एसिड की बात कर रहे हो, वीक एसिड में मैं सिर्फ एक एग्जाम्पल याद रखती हूँ जिससे मुझे सब याद रह जाता है कि ये दोनों फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, क्योंकि कंप्लीटली डिसोसिएट तो नहीं हुआ। यस मैम, तो यानी कि ये फॉर्म भी एग्जिस्ट करती है और ये दोनों फॉर्म्स भी एग्जिस्ट करती हैं। क्लियर है? Very good. Next यहां पर आपके पास में एग्जाम्पल्स हैं एसिटिक एसिड और इथेनोइक एसिड। क्लियर है? C H two C O O H, C H two C H three. Oxalic acid, formic acid, ये आपके सामने सारे के सारे एसिड्स के नाम आ चुके हैं। ठीक है बेटा, जो यहां पर हैं वो आपको याद होने चाहिए, बार बार फोकस कर रही हूं क्योंकि यहीं से क्वेश्चन बनेगा और आता हुआ आंसर गलत हो जाता है ना यार, तो अच्छा नहीं लगता, राइट। यस, परफेक्ट। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। अब बेटा ये बहुत इंपॉर्टेंट टेबल है, अ वेरी इंपॉर्टेंट टेबल आपके लिए यहाँ पर आ चुका है और इस टेबल में आपको पता होनी चाहिए चीजें। ठीक है, जो रेड एंट्स होती हैं उसमें फॉर्मिक एसिड होता है। जो जब भी आप चींटी देखोगे, जब रेड एंट आपको काटती है, लाल चींटी काटती है, तो ज्यादा ज्यादा जलन होती है, राइट, उसमें फॉर्मिक एसिड बहुत ज्यादा होता है, ठीक है। तो ये आपको बेटा याद होना चाहिए। ऐसे क्वेश्चंस आते हैं कि रेड एंट में कौन सा एसिड होता है उसकी बाइट में, स्टिंग में, राइट, यस। टी में बेटा टैनिक एसिड होता है, गैस्ट्रिक जूस जो होता है हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है, ठीक है, यस मैम। टोमेटो स्पिनच में ऑक्सैलिक एसिड होता है। मिल्क आप सभी को याद होना चाहिए कि लैक्टिक एसिड होता है, ये वर्ड हम बार बार सुनते हैं, right, yes. Next is vinegar, acetic acid होता है। टैमरिंड में आपका टार्टारिक एसिड होता है। एप्पल में बेटा मैलिक एसिड होता है, एप्पल में मैलिक एसिड होता है, राइट। इसी से क्वेश्चंस बनेंगे तो एक बार गो थ्रू कर लो, क्योंकि क्वेश्चंस तो आपको यहीं से बनने वाले हैं, तो ये तो याद याद होना ही चाहिए, राइट। नेक्स्ट अगर हम देखें तो ऑरेंज और लेमन, एक चीज देख रहे हो, ऑरेंज लेमन सब खट्टी चीजें, जो आपकी खट्टी चीजें होती है उसमें आपका सिट्रिक एसिड या एस्कॉर्बिक एसिड होता है, विटामिन सी भी उसे बोला जाता है, ठीक है। तो जो भी खट्टी चीजें होती हैं उसमें सिट्रिक एसिड या फिर एस्कॉर्बिक एसिड जिसे विटामिन सी भी बोला जाता है, बहुत सारे क्वेश्चंस यहां से बनने की पॉसिबिलिटी है। नेक्स्ट अगर देखोगे तो रैंसेंट बटर जो होता है उसमें ब्यूटायरिक एसिड होता है, ऑलिव ऑयल में ओलिक एसिड हो जाता है, याद हो जाएगा, olive oil oleic acid, clear है। नेक्स्ट फैट्स बेटा स्टीयरिक एसिड्स होते हैं, बहुत बड़े बड़े एसिड्स होते हैं ये, इनका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला अगर देखोगे तो बहुत ज्यादा बड़ा बड़ा बड़े मॉलिक्यूलर फॉर्मूलाज होते हैं इनके, राइट। तो फैट्स में स्टीयरिक एसिड होता है, यूरिन में यूरिक एसिड होता है। क्लियर है, कोई दिक्कत तो नहीं है यहाँ तक। ये टेबल जरूर याद कर लेना, मैम ने इंपॉर्टेंट मार्क कर दिया है, क्वेश्चंस यहीं से बनने की पॉसिबिलिटी रहती है। क्लियर है, परफेक्ट बेटा, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट is inorganic acids. हम बात भी कर चुके हैं कि जो स्ट्रॉन्ग एसिड्स होते हैं जैसे H C L, H two S O four, ये सभी आपके इनऑर्गेनिक एसिड्स हैं, ठीक है, यस मैम। तो इनऑर्गेनिक एसिड्स या फिर इन्हें एक और नाम से जाना जाता है which is your mineral acid, ये नाम भी आपने सुना होगा, H N O three, H C L, इन सबको मिनरल एसिड्स भी बोला जाता है। यस, तो इनऑर्गेनिक एसिड्स और mineral acids, inorganic acids are the inorganic compounds which are present in nature. Inorganic ranges from strong acids like H C L, H N O three and H two S O four, S है ये, right, to weak acids like, अब कुछ वीक एसिड्स भी होते हैं इनऑर्गेनिक में बेटा, वो भी याद होने चाहिए। H N O three strong है तो H N O two weak होगा, ऐसे याद कर लो, H N O three is a strong acid, H N O two is a weak acid, right. Sulphurous acid exam नाम याद होना चाहिए, H two S O three, H two S O four strong acid, H two S O three weak acid, H N O three strong acid, H N O two weak acid, right, yes. तो इस तरीके से आप याद कर सकते हो। The most common and the most important mineral acids is the hydrochloric acid, और H C L तो हर किसी के दिमाग में है, बिल्कुल है, yes ma'am. Sulphuric acid and nitric acid, these acids completely ionize in the solution and give only ions, they show hundred percent dissociation. अगर हंड्रेड परसेंट डिसोसिएशन दिखाते हैं तो यानी कि उनके डिग्री ऑफ डिसोसिएशन अल्फा की वैल्यू बेटा वन होती है, राइट, यस। तो ये चीजें हमें पता होनी चाहिए कि भैया अगर हंड्रेड परसेंट डिसोसिएशन बोल रहा है तो अल्फा की वैल्यू क्या है, अगर सिक्सटी परसेंट डिसोसिएशन बोल रहा है तो अल्फा की वैल्यू क्या है, एंड सिमिलरली सारी चीजें हमें क्लियर है। यस, अभी तक तो कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट देखो बेटा, depending on the concentration, concentration word ही हमें रटा हुआ है, हमें सब चीजें क्लियर हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी। कॉन्सेंट्रेशन यानी कि एक पर्टिकुलर अमाउंट आपको सॉल्वेंट का दे दिया, let us से एक लीटर, दो लीटर, तीन लीटर, अब उसमें आप बहुत सारे बहुत सारा एसिड डाल दो तो वो कॉन्सेंट्रेटेड हो जाएगा। वहीं अगर आपने तीन लीटर में थोड़ा सा एसिड डाला तो वो डाइल्यूट हो जाएगा। यस, लेकिन आपके सॉल्वेंट की अमाउंट सेम रहनी चाहिए, तभी आप दो अलग अलग एसिड्स को कंपेयर कर सकते हो कि वो कॉन्सेंट्रेटेड हैं या फिर डाइल्यूट है, राइट। यस, तो पढ़ लेते हैं अब इसकी definition. Concentration of an acid means the amount of acid present in the aqueous solution. On this basis acids can be classified as concentrated acid and dilute acids. Dilute word से ही समझ आ रहा है कि सॉल्वेंट की अमाउंट ज्यादा होगी, right. A large amount of acid is present in a fixed amount of its aqueous solution. ठीक है, यहां पर सोल्यूशन लिख देते हैं, perfect. Dilute acids, a small amount of acid is present in a fixed amount of aqueous solution. Clear है? एक फिक्स्ड अमाउंट ऑफ आपको एक्वस सोल्यूशन लेना पड़ेगा और उसके अंदर आप एसिड की बात करोगे तब आप उसको कॉन्सेंट्रेटेड या डाइल्यूट बोल सकते हो। क्लियर है? परफेक्ट। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या बोलता है हमें। Properties of acids, very important. आपको acids के बारे में तो सब क्लियर हो गया, आपने उनको क्लासिफाई तो कर दिया, लेकिन acids की प्रॉपर्टीज की तो बात करें। यस, acids का टेस्ट क्या था? सॉर टेस्ट था, राइट। यस, ये वर्ड याद रहना चाहिए। नेक्स्ट क्या है? Taste. Acids have a sour taste. अच्छा, यहां लिखा भी तो हुआ था, smart. Mineral acids like H two S O four, mineral acids like H two S O four and H N O three are highly corrosive in nature. They are very corrosive in nature, right? तो इनको हैंडल बहुत ध्यान से करना होता है। लैब्स में भी अगर हम काम करते हैं तो हम कभी भी इन एसिड्स को हाथ से टच नहीं करते हैं। ब्यूरेट्स होती हैं, अलग अलग चीज़ें होती हैं, पिपेट्स होती हैं जिनसे आप इन एसिड्स को डील करते हो, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा करोसिव होती हैं, तो इनका ध्यान रखना पड़ता है। They should not be tasted और touched as they may cause harm. ठीक है, तो इस चीज का हमें ध्यान रखना है। क्लियर है? तो आप भी ध्यान रखना, अगर कभी लैब में भी आप acids देखते हो तो handle with care, handle with very very, मतलब आपको बहुत ज्यादा ध्यान रखना चाहिए क्योंकि ये बहुत ज्यादा हार्म करती हैं आपकी बॉडी को। क्लियर है? Yes. Next, physical test, physical state की बात करो तो acids are generally solids या फिर लिक्विड्स एट रूम टेम्परेचर। ठीक है, यस, वो गैस नहीं होते हैं, acids कभी गैस नहीं होती हैं। क्लियर है? Very good. Note, hydrochloric acid is the uh, hydrochloric acid in the aqueous solution of hydrogen chloride gas. ठीक है, हाँ, H C L gas जो है वो आपको कभी कभी देखने को मिल सकती है, इसीलिए ये आपको नोट में दिया गया है। मोस्टली वो सिर्फ इसी दो फॉर्म्स में होती है, लेकिन H C L gas आपको कभी सुनने को मिल सकती है। यस।
ऐसा नहीं होता कि हर टेम्परेचर पे H C L gas की फॉर्म में होती है, लेकिन कुछ कंडीशंस पे H C L gas की फॉर्म में होती है, लेकिन कोई भी और एसिड जो है वो गैस की फॉर्म में एग्जिस्ट नहीं करता है। क्लियर है? Yes ma'am. तो अभी तक तो कोई दिक्कत नहीं आई होगी, हमने सारे के सारे टाइप्स क्लासीफाई कर लिया है ACIDS को, उनकी फिजिकल स्टेट्स के बारे में डिस्कस कर लिया है और अभी तक चीजें याद भी हो गई होंगी थोड़ी बहुत। यस, बाकी क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे तो रिवाइज भी हो जाएगी। राइट, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं, they change the colour of the indicators. Okay, now this is important. अब यार आपके मन में एक क्वेश्चन आता ही होगा कि मैम मैंने एसिड लिया, मैंने उसके अंदर बेस डाला और मैं बेस डालते जा रहा हूँ डालते जा रहा हूँ, लेकिन मुझे पता कैसे चलेगा कि एक न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन हो चुकी है, कि न्यूट्रलाइजेशन कंप्लीट हो गया है। तो इसलिए बेटा आप यूज करते हो इंडिकेटर्स। इंडिकेटर्स क्या होते हैं? वो कुछ भी नहीं, वो सिर्फ और सिर्फ ये बताते हैं कि एक एसिड और बेस जो आपने लिया और जब आपने उनको न्यूट्रलाइज करना शुरू किया तो वो पॉइंट जहां पे वो न्यूट्रलाइजेशन कंप्लीट हो जाता है, सारा का सारा एसिड बेस के साथ न्यूट्रलाइज हो चुका है, उस पॉइंट पे इंडिकेटर अपना कलर चेंज कर देता है। तो वो क्या होता है, वो हमें बता रहा होता है कि भैया आपका न्यूट्रलाइजेशन पॉइंट आ गया है, अब और एसिड या बेस डालने की जरूरत नहीं है, राइट। तो यहां से हमें समझ आया कि इंडिकेटर्स का रोल क्या है कि वो हमें हमारा इक्विवेलेंस पॉइंट बताते हैं। इक्विवेलेंस पॉइंट वो पॉइंट होता है जहां पर आपका एसिड और बेस जो है वो आपस में न्यूट्रलाइज हो चुके हैं। तो चलो अब थोड़ा इसके बारे में पढ़ते हैं। Indicators are the complex substances that acquire different colours. वो कलर्स के थ्रू हमें ज़्यादातर ज़्यादातर हम कलर्स के थ्रू ही इंडिकेटर्स को यूज करते हैं, right. In acidic and basic medium indicators are helpful in detecting the acidic और basic nature of a given solution by changing their colour. अपना कलर चेंज करके वो हमें इंडिकेट करते हैं चीज़ें। Although many indicators are known as main indicators are as follows. तो कुछ कुछ इंडिकेटर्स जो आपसे पूछे जा सकते हैं वो टेबल आपको यहाँ पर मिल जा रहा है, तो इस टेबल को देख लो यार। अगर आप लिटमस सोल्यूशन की बात करोगे तो एसिडिक uh, मीडियम है, ध्यान से देखना एसिडिक मीडियम है, तो अगर एसिडिक मीडियम है तो ब्लू रेड में जाएगा, रेड अगर आ गया तो रेड में कोई चेंज नहीं आएगा, नहीं, लेकिन ब्लू लिटमस जो है वो रेड लिटमस में चला जाएगा। परफेक्ट। नेक्स्ट देखो, फिनोफ्थलीन जो है वो एसिडिक मीडियम में बेटा कलर उसका कलरलेस रहता है, लेकिन अगर आपने मान लो कि एक रिएक्शन किया, आपके पास में एसिड था, आपने उस एसिड में फिनोफ्थलीन डाल दिया, ठीक है, कलरलेस होगा क्योंकि उसने बोला कि एसिडिक मीडियम में ये कलरलेस रहता है। अब आप उसके अंदर बेस डालना शुरू करते हो, बेस डालोगे डालोगे डालोगे, न्यूट्रलाइजेशन पॉइंट आएगा। जैसे ही अगला आपने एक और ड्रॉप डाला बेस का, अब सोल्यूशन न्यूट्रलाइज हो चुका था, अब सोल्यूशन बेसिक होना शुरू होगा और जैसे ही आप ड्रॉप डालोगे एक पिंक कलर आपको दिखेगा, यानी कि यहां हमें पता चल गया कि हमारा जो सोल्यूशन है वो न्यूट्रलाइज हो चुका है, राइट। आप इससे आप क्या देख सकते हो कि फिनोफ्थलीन अपना कलर चेंज करता है, जब वो बेसिक मीडियम में होता है तो वो पिंक कलर में जाता है, एसिडिक मीडियम में उसका कलर कलरलेस होता है। तो कलरलेस कलरलेस कलरलेस, आप ड्रॉप डालते गए, बेस बेस डालते गए, न्यूट्रलाइज हो गया और अगली ड्रॉप जैसे ही आप डालोगे बेसिक मीडियम होने होते ही वो अपना पिंक कलर दिखा देगा और आपको पता चल जाएगा कि आपका न्यूट्रलाइजेशन हो चुका है।
तो इस तरीके से इंडिकेटर्स काम करते हैं, right. Yes, next, turmeric remains yellow in acidic medium, ठीक है, ये भी अपना कलर चेंज करके न्यूट्रलाइजेशन पॉइंट बताता है। China rose indicator becomes dark pink, ठीक है, ये डार्क पिंक हो जाता है, मजेंटा कलर का हो जाता है जब एसिडिक मीडियम आने वाला होता है। तो ये टेबल बेटा बहुत इंपॉर्टेंट है, इस टेबल से क्वेश्चंस आने की पॉसिबिलिटी है। देखो जितने भी टेबल्स है ना इस एसिड बेस पूरे सेशन में हमारे, ये टेबल्स आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इन्हीं टेबल से क्वेश्चंस आने की सबसे ज्यादा पॉसिबिलिटी रहती है, ठीक है। यस मैम, क्लियर है यहाँ तक कि इंडिकेटर्स काम कैसे करते हैं? I hope बिल्कुल क्लियर है। वो एक पर्टिकुलर मीडियम में एक पर्टिकुलर कलर दिखाते हैं और जैसे ही न्यूट्रलाइजेशन पॉइंट के बाद में दूसरा मीडियम आता है वो अपना कलर चेंज कर देते हैं और हमें पता लग जाता है कि न्यूट्रलाइजेशन हो चुका है। क्लियर है? परफेक्ट। आगे बढ़ते हैं। They are good electrolytes. Yes ma'am, ये चीज हमें पता है कि जो acids होते हैं वो गुड इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं, राइट right? अच्छा, इंडिकेटर्स की बात करें तो इंडिकेटर्स भी गुड इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं। Yes, electrolytes are the substances that conduct electricity in molten और aqueous state due to the presence of free ions. और ये चीज हमें पता है कि गुड इंडिकेटर्स कौन से होते हैं, जिनके फ्री आयंस होते हैं या फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। अगर फ्री आयंस या इलेक्ट्रॉन्स होंगे तभी तो वो कंडक्ट कर पाएंगे, एक जगह से दूसरी जगह मूव कर पाएंगे। अगर फ्री आयंस या फ्री इलेक्ट्रॉन्स नहीं होते तो नहीं मूव कर पाएंगे। ये जो फ्री आयंस और फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं इनको चार्ज कैरियर्स बोला जाता है। इनको क्या बोला जाता है? इनको चार्ज कैरियर्स बोला जाता है, ठीक है, Perfect. Yes. Next, all acids when dissolved in water dissociate to form ions, therefore conduct electricity. Yes, अगर आपने कोई भी एसिड लिया H C L, अगर वो डिसोसिएट होगा तो वो H plus और C L minus में जाएगा। तो अब आपके पास में एक्वस सोल्यूशन के अंदर H plus और C L minus that is free ions है, तो फ्री आयंस है तो वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर सकते हैं, राइट। यस मैम, परफेक्ट बेटा। तो ये चीज तो हम पहले भी पढ़ चुके हैं, अभी तो सिर्फ रिवाइज कर रहे हैं। नेक्स्ट देखो, acids have corrosive nature, इसके बारे में हम डिस्कशन कर चुके हैं। Yes ma'am. The mineral acids, strong acids cause severe bumps on the skin skin and attack and क्या लिखा है, and attack and can make up materials like cloth, wood, metal structures etcetera. बहुत ही ज़्यादा हार्मफुल होते हैं और इसके बारे में क्या हम सभी को पता है, हमने इतनी चीज़ें सुनी है acids के बारे में, राइट। यस, तो हमें बहुत ज़्यादा ध्यान से acids के साथ डील करना चाहिए, राइट। प्रॉपर ग्लव्स वगैरह पहन के ही आपको acids के साथ एक्सपेरिमेंट करना चाहिए और ज़्यादा अच्छा होगा अगर आप गाइडेंस में ही acids को यूज़ करो, right. Yes ma'am. H two S O four falls accidentally on skin, clothes, et cetera. It causes severe burns and it makes holes in the clothes. आपके कपड़े, यस, मैंने लैब में काम किया है और जब एक बार एसिड आ, हम हम सभी को पता है कि जीन्स कितना मोटा कपड़ा होती है, राइट? यस। अगर उस जीन्स के ऊपर भी एक ड्रॉप गिर जाती है तो वो जीन्स भी पूरी की पूरी फट जाती है उस पूरे पॉइंट पे, जितनी जितने पे आपका एसिड गिरा है। तो यानी कि एसिड बहुत ज़्यादा करोसिव होते हैं। तो इससे हम इतना तो समझ सकते हैं कि हमें बहुत ज़्यादा केयर से हैंडल करना चाहिए इन चीज़ों को। परफेक्ट बेटा, तो ये भी हमें क्लियर हो गया है, कोई दिक्कत नहीं है। केमिकल प्रॉपर्टीज, अब एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है यार कि एक एसिड को जब आप कभी भी किसी भी मेटल के साथ रिएक्ट कराओगे तो आपको सॉल्ट मिलेगा और हाइड्रोजन गैस मिलेगी। जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि जब भी कोई भी एसिड कोई भी मेटल के साथ रिएक्ट करेगा तो आपको सॉल्ट तो मिलेगा ही और एक हाइड्रोजन गैस मिलेगी, ठीक है। यस मैम, क्लियर है, परफेक्ट। तो एच टू गैस इवॉल्व होती है, that is the most important thing. Examples, magnesium क्या है? एक मेटल है, जब एच सी एल के साथ रिएक्ट करेगा तो मिल जाएगा M G C L two plus H two gas, ठीक है। अब किसी किसी को, मतलब आप सभी को शायद फॉर्मूलाज लिखने आते हैं, बट स्टिल अगर नहीं आते तो ध्यान से देखो। एम जी है तो बेटा एम जी लिखो, ठीक है, और इधर देखो हाइड्रोजन तो एच टू गैस बनाएगा, यस मैम, साथ में इसके क्लोरीन है तो यहां लिख लो C L। Mg plus two होता है, Cl minus one होता है। क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो आपको दिखेगा कि आप इसको M G C L two लिख सकते हो और इस तरीके से आपको ये नाम पता चल जाएगा कि ये कैसे आता है। सिर्फ और सिर्फ इनके चार्जेस लिखो, Mg के नीचे प्लस टू लिखो, Cl के नीचे माइनस वन लिखो, क्रॉस मल्टीप्लाई करो, M G C L two मिल जाएगा, राइट। तो फॉर्मूलाज लिखने में भी ज्यादा दिक्कत नहीं आएगी। ध्यान रखना है कि आप इसी तरह से लिख सकते हैं। Here the magnesium metal is dissolved in the form of aqueous magnesium chloride, और M G C L two को क्या बोलते हैं? Magnesium chloride. Clear है, वेरी इजी, परफेक्ट। नेक्स्ट देखो, आयरन को अगर आप H two S O four से रिएक्ट कराओगे तो आपको मिलेगा F E S O four plus H two. अब मैम ये कैसे देखेंगे? अगेन बच्चे ध्यान से देखो, F E है, एच टू तो गैस बनाएगा, एस ओ फोर लिख लो, चार्जेस लिखो इनके, ये प्लस टू होता है, ये माइनस टू होता है, क्रॉस मल्टीप्लाई करो, minus two plus two cancel, तो F E S O four, right. तो इस तरीके से आप फॉर्मूला लिख सकते हो। नेक्स्ट देखो, जिंक है तो जिंक लिख लो, अगेन एच सी एल के साथ रिएक्ट कर रहा है तो यहाँ सी एल माइनस लिख दो, राइट। अब आप चार्जेस लिखो, सी एल लिख दो सिर्फ और चार्जेस लिख दो, ये प्लस टू होता है, ये माइनस वन होता है, क्रॉस मल्टीप्लाई करो तो Z N C L two, right. तो Z N C L two बन जाएगा, yes ma'am Z N C L two. तो एक मेटल है और एक एसिड है तो भाई एच टू गैस बनेगी और बाकी के जो दो एलिमेंट्स रह गए उनको क्रॉस मल्टीप्लाई करके उनका फॉर्मूला लिख दो। बहुत ईजी है, कोई दिक्कत नहीं आएगी। बस ये याद रखना कि जब भी एक एसिड एक मेटल के साथ रिएक्ट करेगा तो एच टू गैस इवॉल्व होगी। Clear, very good, perfect. आगे बढ़ते हैं। रिएक्शन विद बेसिस, अगर बेस के साथ रिएक्शन करेगा तो हमें पता ही है कि सॉल्ट प्लस वाटर बनेगा, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। क्लियर है मैम, ये रिएक्शन तो हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं।
बिल्कुल भी दिक्कत नहीं है, राइट। यस, नेक्स्ट देखो एग्जाम्पल्स आपको दिए हैं, N A O H, H C L, सदाबहार एग्जाम्पल, जो हर बार जब भी एसिड बेस की बात आती है तो यही एग्जाम्पल सबके माइंड में सबसे पहले आता है, राइट। यस, तो ये लिख दिया है हमने। Reaction with metal carbonates and metal hydrogen carbonates. अब आपको ये क्लियर होना चाहिए कि मेटल कार्बोनेट्स क्या होते हैं और मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट्स क्या होते हैं, ठीक है। अगर आप मेटल कार्बोनेट्स की बात करते हो तो मान लो कि मेरे पास में कोई मेटल है M, ठीक है, तो M two C O three जो होता है इस तरीके का, M is your metal, ये होता है बेटा आपका मेटल कार्बोनेट, ये होते हैं मेटल कार्बोनेट, ठीक है। और M H C O three जो होता है ये होते हैं आपके मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट, ठीक है, क्लियर है, परफेक्ट। तो बेटा ये आपको पता होना चाहिए, यानी कि अगर मैम ने बोला कि आ, सोडियम कार्बोनेट, तो यानी कि मेटल की जगह सोडियम लिख दो तो N A two C O three. अगर मैंने बोला सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट तो N A H C O three हो जाएगा। क्लियर है? यस। तो जो भी मेटल बोले उसी के हिसाब से आप मेटल कार्बोनेट और मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट लिख सकते हैं। क्लियर है? यस। तो ये कहता है कि मेटल कार्बोनेट या मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट के साथ में क्या होता है, एक मेटल रिएक्ट कर रहा है, ठीक है, एक एसिड के साथ रिएक्ट कर रहा है, तो ये रिएक्शन हम पढ़ के भी आए हैं। तो आपको सिर्फ इतना ध्यान रखना है कि जब भी कोई मेटल कार्बोनेट आपका रिएक्ट करता है तो क्या बनेगा। देखो सॉल्ट और वाटर तो हमें पता है कि ये दो चीजें बनती हैं। जब कार्बोनेट या हाइड्रोजन कार्बोनेट आ जाए तो एक और एक्स्ट्रा चीज आ जाती है, that is C O two. आप इस तरीके से याद कर सकते हो कि जब भी कोई मेटल कार्बोनेट या मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट रिएक्ट करेगा तो क्या होगा, मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट भी बोलते हैं, in fact metal bicarbonate भी बोलते हैं इसको, ठीक है। तो कंफ्यूज मत होना, मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट को मेटल बाइकार्बोनेट भी बोला जाता है, ठीक है। अब अगर वो रिएक्ट करेंगे तो सिर्फ एक एक्स्ट्रा चीज बनती है, that is your C O two. तो सी ओ टू याद रखना है, बाकी सारी चीजें बिल्कुल सेम है, ठीक है। सिंपल मेटल के साथ रिएक्ट किया एच टू लिबरेट होगी, अगर आपने बेस के साथ रिएक्ट किया तो सॉल्ट और वाटर बनेगा, और अगर आपने मेटल कार्बोनेट या फिर मेटल बाइकार्बोनेट के साथ रिएक्ट किया तो सी ओ टू एक एक्स्ट्रा होएगी, सॉल्ट और वाटर तो पहले जैसा ही है, राइट। तीन ही तो रिएक्शन याद की, हो गई, कोई दिक्कत नहीं है, परफेक्ट। अब कोई भी मेटल ले आओ यार, हर आंसर निकाल देंगे, परफेक्ट। आगे देखो, ये आपके सामने रिएक्शंस दिए हुए हैं। एक एसिड है आपके पास में, मेटल कार्बोनेट है, यहाँ पर आपका मेटल सॉल्ट बन गया है, वाटर बन गया है, कार्बन डाइऑक्साइड बन गया है। यहाँ पर आपके पास में एसिड है, ये सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट या फिर सोडियम बाइकार्बोनेट भी बोलते हैं इसको। This is sodium, this is your salt, that is your water and that is C O two. Clear है बच्चा? ये एग्जाम्पल भी आपके सामने है, परफेक्ट। आगे बढ़ते हैं। अब हमारे को रिएक्शन करने हैं मेटल ऑक्साइड्स के।
When acid reacts with metallic oxide, it forms salt and water. ठीक है, जब भी कोई मेटल ऑक्साइड एसिड के साथ रिएक्ट करेगा तो सॉल्ट और वाटर बनेगा, राइट? यस मैम। तो कोई भी मेटल ऑक्साइड रिएक्ट करेगा तो भी सॉल्ट और वाटर बनेगा। अगर कार्बन मेटल कार्बोनेट और मेटल बाइकार्बोनेट बनेगा तो सी ओ टू एक्स्ट्रा आएगा। बस ऐसे बार बार रिवाइज करोगे ना तो यहीं पर याद हो जाएंगी चीजें। क्लियर है? आगे देखो एग्जाम्पल्स हैं बेटा। कैल्शियम ऑक्साइड ने रिएक्ट किया एक नाइट्रिक एसिड के साथ तो सॉल्ट और वाटर बना, ठीक है मैम। यहाँ पर कॉपर ऑक्साइड था, यहाँ पर एक एसिड के साथ रिएक्ट किया रिएक्ट किया तो सॉल्ट और वाटर बन गया। नेक्स्ट देखो अगेन एक कॉपर ऑक्साइड है जिसने एच सी एल के साथ रिएक्ट किया तो सॉल्ट और वाटर बन गया। यानी कि कोई भी मेटल का ऑक्साइड अगर रिएक्ट करता है किसके साथ, कोई भी मेटल ऑक्साइड एसिड के साथ रिएक्ट करता है तो मिलता है salt and water, right? Yes. In the above reactions copper chloride formed is bluish green in colour. ये कुछ एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशंस आपको दी होती हैं जो आपको एक्स्ट्रा नॉलेज देती हैं। आ, बस एक बार गो थ्रू कर लेना ताकि चीजें याद रह रह जाए, रटने की जरूरत नहीं है, राइट? ये भी चीजें सिर्फ समझनी है, जब रिएक्शंस देखोगे ना, ऑप्शंस देखोगे तो आप अपने आप आंसर करेक्ट करोगे। क्लियर है? यस मैम, परफेक्ट बेटा। आगे बढ़ते हैं। अब हम कुछ क्वेश्चंस करते हैं, क्वेश्चंस करेंगे तो और चीजें क्लियर होंगी। चलो बढ़ो आगे। Which of the following is an organic acid? Ma'am का आंसर देखने से पहले आपको अपना आंसर देना है, ठीक है। Which of the following is an organic acid? कौन सा ऑर्गेनिक एसिड है? नाइट्रिक एसिड तो नहीं है ऑर्गेनिक एसिड, अभी हम पढ़कर आए थे, ठीक है। सल्फ्यूरिक एसिड भी H two S O four inorganic acid है। सिट्रिक एसिड क्या था? याद करो, citric acid, citric acid naturally आता है ना? यस मैम, नेचुरली आते हैं। वो कौन से एसिड्स होते हैं? ऑर्गेनिक एसिड्स होते हैं। तो यस, ऑप्शन सी यहां पर आपका करेक्ट आंसर होगा। Hydrochloric acid H C L है जो एक इनऑर्गेनिक एसिड है। यस मैम, तो परफेक्ट, यहां से हमें हमारा आंसर मिल गया, that is option C जो है वो हमारा करेक्ट आंसर है। परफेक्ट, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। Next is C O two gas is passed through the solution A, it turns milky, then the nature of the solution is. ये है बहुत अच्छा क्वेश्चन, ये है बहुत अच्छा क्वेश्चन, ठीक है। देखो क्या होता है जब आप सी ओ टू को पास करते हो, C O two is passed through the solution A, it turns milky, then the nature of the solution is. एक चीज हमेशा याद रखना कि calcium hydroxide C A O H whole twice होता है, जिसके साथ जब आपका सी ओ टू रिएक्ट करता है तो आपको C A C O three मिलता है, ठीक है, that is your calcium carbonate मिलता है। और ये जो होता है this turns milky, ये मिल्की यानी कि व्हाइट कलर का होता है, तो this turns milky, ठीक है, इसकी वजह से आपका मिल्कीनेस आती है। क्लियर है? ये जो C A C O three है इसकी प्रेजेंस की वजह से मिल्कीनेस आती है। तो यानी कि जब भी एक सी ओ टू जो होता है वो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड से पास होता है, जब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जिसे लाइम वाटर कहते हैं, जब आपका सी ओ टू एक लाइम, इसे बेटा लाइम वाटर भी कहते हैं, इसे भी लिख लो, ठीक है, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज हमें पता चली है कि जब भी कार्बन डाइऑक्साइड लाइम वाटर से पास होता है, that is calcium hydroxide से पास होता है, तो क्या होता है, C A C O three बनता है, जिसकी वजह से मिल्कीनेस आती है, राइट, जिसकी वजह से मिल्कीनेस आती है। तो क्या आप मुझे बता सकते हो कि अगर सी ओ टू इस सोल्यूशन से पास होता है तो मिल्कीनेस आती है, और ये सोल्यूशन आपको देख के क्या लग रहा है, एसिडिक है या बेसिक है? मैम ये तो बेसिक है, यस, तो यानी कि यहाँ पर आपका ऑप्शन बी जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, that is आपके सोल्यूशन का जो नेचर था वो बेसिक था। क्लियर है? यस, तो यानी कि यहाँ पर हमने एक क्वेश्चन से बड़ी इंपॉर्टेंट चीज सीखी। परफेक्ट परफेक्ट। चलो, तो C O two gases pass through the solution A, जहां पर सोल्यूशन ए आपका कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है, it turns milky, then the nature of the solution A is basic, it is basic. Clear है? परफेक्ट। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, vitamin C is one form of, vitamin C किस form, is one form of, किसका है विटामिन सी फॉर्म? हमने बात की थी इसकी। Vitamin C citric acid, citric acid, ठीक है, और हिंट दे दिया है मैंने आपको, एक और हिंट दे दिया है। विटामिन सी जो होता है ना, जो खट्टे फ्रूट्स होते हैं उनमें होता है। अब याद करो यार क्या था, क्या था, मैम ने दो दो हिंट दे दिए हैं, अब तो आप आंसर दे ही सकते हैं। Ma'am that is your ascorbic acid. Ascorbic acid जो होता है, जो खट्टे फ्रूट्स होते हैं ना बेटा, उनमें एस्कॉर्बिक एसिड प्रेजेंट होता है, right, ascorbic acid vitamin C. तो यानी कि ऑप्शन बी यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर होगा। यस yes, मुझे कमेंट सेक्शन में एंड में जरूर बताना कि आपके कितने आंसर्स सही थे। परफेक्ट, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Aqueous solution of an acid is a good conductor of electricity, ठीक है, due to the presence of, किसकी प्रेजेंस की वजह से गुड कंडक्टर या बैड कंडक्टर देखते हैं हम, कि फ्री आयंस है या नहीं, फ्री इलेक्ट्रॉन्स है या नहीं, राइट। यस, तो अगर हम यहाँ पर ऑप्शंस देखें तो फ्री आयंस ही एक सही ऑप्शन दिख रहा है, क्योंकि न्यूट्रॉन, एटम्स और मॉलिक्यूल्स तो हो ही नहीं सकता, राइट। चार्ज कैरियर्स दो ही होते हैं, फ्री आयंस या फ्री इलेक्ट्रॉन्स। यस मैम, तो ऑप्शन सी यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर होगा। परफेक्ट, आगे बढ़ो। Stearic acid is present in, ये भी एक टेबल में हमने पढ़ा था। स्टीयरिक एसिड जो होता है वो बहुत ही ज्यादा हाई मॉलिक्यूलर मास वाले एसिड्स होते हैं, और यहां पर अगर हम याद करें तो stearic acid is present in fats. Option B यहां पर आपका करेक्ट आंसर होगा। एकदम डायरेक्ट क्वेश्चंस है तो एकदम डायरेक्ट क्वेश्चंस के आंसर्स भी एकदम डायरेक्ट ही आने चाहिए, राइट। यस, तो बेटा यहां पर थोड़ी थोड़ी चीजें याद करनी पड़ेंगी। स्टीयर, अच्छा सेम वही क्वेश्चन फिर से आ गया और बी फैट्स हमारा आंसर होगा। नेक्स्ट देखते हैं, an acid reacts with crushed egg shells to give a gas that turns lime water milky, ठीक है। The egg shell contains, यार बहुत साफ साफ चीज दिख रही है, अभी जो क्वेश्चन किया था उसी को एक अलग तरीके से मॉड्यूलेट करके आपसे क्वेश्चन पूछा गया है। उन्होंने बोला कि कोई भी एक एसिड है जो क्रश्ड एग, मान लो आपके पास एक एग एसिड है जो कोई क्रश्ड एग शेल है, ठीक है, इस क्रश्ड एग शेल के साथ रिएक्ट करता है और एक गैस देता है। यहां पर वो कोई गैस देता है, ठीक है, और वो गैस क्या है जो लाइम वाटर को मिल्की टर्न कर देती है। लाइम वाटर था C A O H whole twice, lime water था C A O H whole twice, उसको मिल्की कौन करता था मैम? सी ओ टू करता था, क्योंकि C A C O three बन जाता था, राइट। तो यानी कि मुझे एक चीज तो पता चल गई कि ये जो गैस है वो सी ओ टू है, ये गैस जो है वो सी ओ टू है। अब ध्यान से ऑप्शंस को देखो और मुझे बताओ कि एक एसिड किसके साथ रिएक्ट करके सी ओ टू देता है। एक एसिड किसके साथ रिएक्ट करके सी ओ टू देता था मैम? कार्बोनेट, मेटल कार्बोनेट या मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट के साथ। और अगर आप यहां पर ऑप्शंस में देखो तो मेटल कार्बोनेट आपको सामने सामने दिख रहा है, that is C A C O three, तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा। Yes ma'am. तो यानी कि इसने आपकी पूरी की पूरी नॉलेज को एक ही क्वेश्चन में टेस्ट कर लिया। This was such a good question, क्योंकि अगर आपको एग्जैक्टली पता है कि किसके साथ क्या रिएक्ट करके क्या बनता है, आप इस क्वेश्चन को तभी कर पाओगे, राइट? यस, तो it was a very good question. तो मैम यहाँ पर लिखेंगी that this is a good question, ठीक है बेटा। अगर आपसे फर्स्ट टाइम में ये नहीं हुआ तो you should try this question. एक बार सोल्यूशन देख लिया है, दो या तीन दिन के बाद में इस क्वेश्चन को फिर से जरूर ट्राई करना, तभी दिमाग में ये चीजें रिटेन होंगी। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। ओके, अब हम बेसिस पे आ गए हैं तो थोड़ा बेसिस के बारे में डिस्कशन करते हैं। बेसिस क्या है बेटा? बिल्कुल जैसे acids पढ़ा है उसी तरह से बेसिस को पढ़ना है। The solutions or the solution of substance like caustic soda, quick lime and washing soda are bitter in taste. तो मेरे को यहाँ से एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज पता चल गई कि जो बेसिस होते हैं उनका टेस्ट क्या होता है? बिटर होता है। और acids जो थे उनका टेस्ट क्या था? सार था, S O S O U R, sour in taste, right? Yes. तो these are and these are also slippery in touch. Bases जो होते हैं वो स्लिपरी होते हैं टच करने पे। They are called bases. All bases change the colour of, क्या करते हैं वो? अगेन बेटा ये जो होते हैं वो रेड लिटमस को ब्लू में कन्वर्ट करते हैं। अगर आपने ब्लू लिटमस पेपर को अगर बेस में डाला तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन अगर एक रेड लिटमस को डाला तो वो उसको ब्लू कलर में चेंज कर देगा, राइट? Yes ma'am. तो ये दो इंपॉर्टेंट चीजें पढ़ी। A base is a compound when dissolved in water produces hydroxyl ions as a negative ions, ठीक है। मान लो आपके पास में एक बेस है N A O H, तो ये अपने एक्वस सोल्यूशन में क्या करेगा? Na plus O H minus. तो ये O H minus जो होते हैं बेटा ये होते हैं आपके हाइड्रोक्सिल आयंस। क्लियर है? Yes ma'am. तो यहां पर हमने देख लिया है a base is either a metallic oxide और अ मेटालिक हाइड्रोक्साइड और aqueous ammonia which reacts with uh, hydroxyl ions of an acid to form the salt and water only. Simple चीजें जो हम अभी तक पढ़ी हैं वही बताई है हमें। ये जो इंपॉर्टेंट चीजें थी वो हमने अंडरलाइन कर ली हैं, लिख ली हैं, तो ये चीजें आपको क्लियर होनी चाहिए। एंड I hope अभी तक तो ये चीजें याद भी हो गई होंगी, राइट? यस, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल्स है हमारे पास में सदाबहार को इक्वेशन। अगेन देख लो यार, बोल रही हूँ ना हर जगह यही इक्वेशन आती है, हर किसी के माइंड में यही इक्वेशन आती है। नेक्स्ट क्या है? Basic oxide.
एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज यार, मेटल्स के जो ऑक्साइड्स होते हैं, मैं लिख देती हूँ, जो भी आपके मेटल के ऑक्साइड्स होते हैं वो मोस्टली बेसिक होते हैं नेचर के अंदर। These are mostly basic in nature, ठीक है। जो भी आपके मेटल के ऑक्साइड्स होते हैं वो मोस्टली बेसिक होते हैं नेचर के अंदर, ठीक है। Yes, a basic oxide is a metallic oxide that contains O two minus ions and react with an acid to form salt and water only, ठीक है। मान लो आपके पास में कोई मेटालिक ऑक्साइड है, अगर आपने उसको एसिड के साथ रिएक्ट कराया तो वो आपको सॉल्ट और वाटर देगा, बिल्कुल वैसे ही जैसे एक मेटल ऑक्साइड के साथ में एच सी एल भी रिएक्ट करके सॉल्ट और वाटर दे रहा था, सेम उसी तरह से मेटालिक ऑक्साइड भी आपका जो बेसिक ऑक्साइड है वो भी आपका एसिड के साथ में रिएक्ट करके आपको क्या देगा, सॉल्ट एंड वाटर देगा। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। एसिड भी तो हमने यही पढ़ा था, बिल्कुल, तो उसी चीज को घुमा के लिख दिया है, एक ही चीज को दो दो बार रिवाइज करा रही हूं मैं, देखा, यही याद करा कर भेजूंगी सब कुछ। बेसिक हाइड्रोक्साइड्स, अब basic hydroxide is a metallic hydroxide, again यार हमें पता है, that contains O H minus ion and reacts with an acid to form salt and water. कितनी बार एक ही एक चीज पढ़ा रहे हैं, है ना? यस, पर ये याद करवा रही है, ये चीजें हमें बिल्कुल याद करवा रही हैं। एल्कलीज बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट कि क्या आप हर किसी को एल्कली बोल सकते हो? सोच के बताओ मुझे कि हर बेसिक ऑक्साइड जो है क्या वो एल्कली है? हर बेसिक ऑक्साइड क्या एल्कली हो सकता है? अगर आपको ऐसा लगता है तो आप गलत हैं, हर बेसिक ऑक्साइड एल्कली नहीं होता है, ठीक है। इसका आंसर अब आपको यहां पर मिलेगा। Alkalis are water soluble bases. ऐसे बेसिस जो वाटर सॉल्युबल होते हैं, ऐसे बेसिस जो वाटर सॉल्युबल होते हैं उन्हें एल्कलीज कहा जाता है, राइट? यस, तो alkalis are water soluble bases that furnish O H minus ion in aqueous solution. तो अब आपको यहां पर क्या समझना है कि मान लो N A O H है, तो N A O H जो है वो आपको Na plus plus O H minus देगा, राइट? तो यानी कि ये क्या है मैम, ये एक एल्कली है। लेकिन अगर मैं आपको बोलूं F E O H whole twice, तो बेटा ये एक बेसिक ऑक्साइड तो है लेकिन ये एक एल्कली नहीं है, क्योंकि ये O H minus नहीं देगा सोल्यूशन में, वाटर में ये O H minus नहीं देगा, ठीक है। तो ये बेसिक डिफरेंस होता है कि एल्कली हर बेसिक ऑक्साइड को नहीं कहते हैं, कुछ ऐसे बेसिस जो आपको O H minus water में देंगे उसे ही आप एल्कली बोल सकते हैं। That furnish O H minus in aqueous solution. And alkali is a basic hydroxide which dissolved in water produces hydroxyl ion as the only negative ion. All alkalis are bases. एक इंपॉर्टेंट लाइन की सारी की सारी एल्कलीज तो बेसिस हो सकती हैं, बिल्कुल, क्योंकि बेसिस से ही तो एल्कली बनी है, but not all bases are alkalis, right?
But not all bases are alkalis. The insoluble bases are, no, are not known as alkalis as ferric hydroxide, copper hydroxide, et cetera. वो bases तो हैं पर वो alkalis नहीं है। तो आप समझ पा रहे हैं कि सारे ऐसे bases, ध्यान से सुनो, ऐसे bases जो O H minus aqueous solution में देंगे, ठीक है, ऐसे कर दूं, O H minus जो aqueous solution में देंगे वो आपके alkalis होंगे। लेकिन अगर ये हंड्रेड हैं तो इनमें से एल्कलीज कुछ पचास ही होंगे, बाकी के पचास O H minus aqueous solution में दे ही नहीं सकते, तो वो बेसिस तो हैं पर वो एल्कलीज नहीं है, राइट? यस। तो एग्जाम्पल्स भी आपके सामने हैं दोनों के। ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, ये लाइन से क्वेश्चन बन जाता है कई बार, तो ये लाइन हमें याद होनी चाहिए कि एल्कलीज बेसिस से निकले हैं, लेकिन एल्कलीज को आप एल्कलीज बेसिस से निकले हैं, ये बात आपको याद होनी चाहिए, ठीक है। यस, तो बेसिस से आपकी एल्कलीज बन सकती हैं, लेकिन जरूरी नहीं है कि सारे के सारे बेसिस आपके एल्कलीज हों। क्लियर है? यस मैम, परफेक्ट बेटा। आगे बढ़ते हैं, एग्जाम्पल्स आपके सामने हैं। I hope again मैंने बोला था बेटा, एग्जाम्पल्स में जो नाम है, जो नेम है, कॉमन नेम है, उसके साथ आपको नाम याद करने हैं। अगर आपने ये याद नहीं किए तो हो सकता है कि आप क्वेश्चन में गड़बड़ कर दो, ठीक है। तो ये कुछ कॉमन नेम्स है जो सिर्फ यहाँ पर इस लिस्ट में आपको दिए हुए हैं, सिर्फ उतने ही याद करने हैं, बहुत सारे नहीं रटने हैं, don't worry, right? Yes, तो बट ये याद कर लेना यार प्लीज, राइट। आगे बढ़ते हैं। आगे देखो, बेसिस को भी हम क्लासिफाई कैसे कर सकते हैं, depending on the strength, strength के ऊपर डिपेंड कर सकता है वो, एंड ऑल्सो ऑन कॉन्सेंट्रेशन। अब हमें कोई इतनी खास दिक्कत नहीं आएगी, स्ट्रेंथ पे है तो स्ट्रॉन्ग एसिड या वीक बेस हो, स्ट्रॉन्ग बेस या फिर वीक बेस होंगे। जो स्ट्रॉन्ग बेस होंगे वो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट होंगे, कंप्लीटली आयनाइज होंगे बिल्कुल एसिड की तरह, और जो वीक होंगे वो कंप्लीटली आयनाइज नहीं होंगे। वहीं पर अगर आप कॉन्सेंट्रेशन की बात करोगे तो कॉन्सेंट्रेटेड वो होंगे जो थोड़े से सॉल्वेंट में बहुत सारा बेस होगा, राइट। अगर बहुत सारे सॉल्वेंट में थोड़ा सा बेस है तो वो डाइल्यूट होगा, बिल्कुल ACIDS की तरह है, इसलिए हमें ध्यान रखना है कि हम ये कर सकते हैं। Depending on the strength, strong bases, those bases that ionize completely in the aqueous solution and give a high concentration of O H minus ion, right? Example, sodium hydroxide, potassium hydroxide, ये सब आपको examples दिए हुए हैं कि ये आपके strong bases होते हैं, right? Yes ma'am, तो ये हमें क्लियर है, क्लियर है, एकदम क्लियर है। आगे बढ़ते हैं। वीक बेसिस जो पार्शियली आयनाइज होंगे, कंप्लीटली नहीं होंगे। एग्जाम्पल्स आपके सामने हैं, N H four O H, B A O H whole twice, ये आपके वीक बेसिस होते हैं क्योंकि ये कंप्लीटली आयनाइज नहीं होते। इसका डिग्री ऑफ डिसोसिएशन क्या होगा मैम? इनका डिग्री ऑफ डिसोसिएशन कम होगा, राइट? यस। आगे देखते हैं, डिपेंडिंग ऑन कॉन्सेंट्रेशन। अब कॉन्सेंट्रेशन पे भी बिल्कुल हमें क्लियर है ma'am. Concentrated bases when a high amount of base is present in a small amount of the solution, dilute bases when a less amount of base is present in a fixed amount of solution. Clear है, एकदम क्लियर है, एकदम क्लियर है, very good.
Physical properties again बिल्कुल उसी की तरह है, एसिड की तरह है, इसलिए टेंशन नहीं है। जो हम एक बार पढ़ चुके हैं उसी चीज को एक तरीके से हम यहाँ रिवाइज ही कर रहे हैं, राइट। यस, क्या कहता है? Taste, bases have a bitter taste. Physical state, bases are generally solids और liquids. Yes ma'am. They are soapy, slippery to touch, soapy to touch. Soaps जो होती है वो स्लिपरी होती है ना, तो उनका टच भी वैसा ही होता है। They change the colour of indicators. अब जो कलर ऑफ इंडिकेटर्स हम एसिडिक मीडियम में देख चुके थे, सेम उसी तरह से हम बेसिक मीडियम में देखेंगे। तो यहां पर आपको सभी इंडिकेटर्स का बेसिक मीडियम के अंदर कलर चेंज पता चलेगा। जैसे अगर आप यहां पर बात करो तो लिटमस सोल्यूशन क्या करेगा, रेड टू ब्लू करेगा, ब्लू डाल दिया तो कोई कलर चेंज नहीं आएगा। मिथाइल ऑरेंज जो है वो येलो कलर का होता है, येलो कलर का रहेगा, राइट। नेक्स्ट आपके पास टर्मरिक है तो वो रेडिश ब्राउन रहेगा। चाइना रोज इंडिकेटर जो है वो ग्रीन कलर का रहता है। क्लियर है? Yes ma'am. आगे देखो बेटा, they are good electrolytes. Yes, good electrolytes होते हैं, फ्री आयंस आ जाते हैं तो वो आपके इलेक्ट्रिसिटी को भी कंडक्ट कर सकते हैं, ठीक है। Bases dissociate into ions on dissolving in water and hence conduct electricity to show electric properties. Perfect. They have corrosive action. Yes, they have corrosive action, right. Strong bases और alkalis, alkalis यानी कि वो जो O H minus देती हैं वाटर में, right, N A O H are corrosive. Strong bases show slight burn on the skin as compared to acids. Acids बहुत ज्यादा corrosive होते हैं, ये comparatively थोड़े कम होते हैं, ठीक है। Yes ma'am, perfect. आगे बढ़ते हैं। केमिकल प्रॉपर्टीज अगेन रिएक्शंस ही हैं तो घबराना नहीं। देखो आप देखो, एक बेस ने जब एक एसिड के साथ रिएक्ट किया तो सॉल्ट प्लस वाटर मिला। In these reactions an acid reacts with the base to produce salt and water. रट गया भैया, रट गया, राइट, यस। आगे देखो, रिएक्शन विद मेटल्स, मेटल्स के साथ रिएक्शन होगा तो क्या होगा आप खुद बताओ मुझे। H two gas liberate होगी, यस मैम। तो hydrogen gases evolved when bases react with metal, generally less reactive metals show this reaction. Less reactive metals जो होते हैं वो ये रिएक्शन शो करते हैं, क्योंकि जो हाई रिएक्टिव मेटल्स होते हैं वो करोसिव होते हैं नेचर के अंदर, राइट, यस। तो ये चीज हमें क्लियर होनी चाहिए। एग्जाम्पल है आपके पास में N A O H plus zinc जो है वो N A two Z N O two बना देता है और H two gas दे देता है। क्लियर है, very good. Action of non metal, अगर कोई नॉन मेटल रिएक्ट करता है तो आपका कार्बोनेट बन जाता है और वाटर बन जाता है, right, yes. Strong alkali absorbs the C O two, ये जो आपका N A O H है ये C O two को एब्जॉर्ब कर लेगा, और जैसे ही कोई मेटल ने C O two को एब्जॉर्ब किया तो क्या बनाएगा यार, कार्बोनेट ही तो बनाएगा, मेटल कार्बोनेट ही तो बनाएगा, यस मैम। तो उसने मेटल कार्बोनेट बना लिया और वाटर दे दिया, मेटल कार्बोनेट बना लिया और वाटर दे दिया, याद हो गया। अगर C O two को कोई भी मेटल एब्जॉर्ब करेगा, कोई भी मेटल हाइड्रोक्साइड एब्जॉर्ब करेगा तो वो आपका मेटल कार्बोनेट बनाएगा और क्या दे देगा, वाटर दे देगा। मेरे को तो देखते ही C O two को कार्बोनेट याद आता है, कहीं पे भी हो, अगर रिएक्टेंट्स में है तो प्रोडक्ट में कार्बोनेट होगा, अगर प्रोडक्ट में C O two है तो रिएक्टेंट्स में कार्बोनेट होगा, राइट, यस। तो इस तरीके से ना दिमाग में पिक्चर बनाना शुरू करो, धीरे धीरे चीजें दिमाग में बैठ जाएंगी। परफेक्ट, आगे देखते हैं बेटा, आगे देखते हैं। क्वेश्चंस आ गए यार, क्वेश्चंस करते हैं। क्या कहता है क्वेश्चन, ध्यान से देखो। क्वेश्चन कहता है that which of the following is not an alkali. कौन सी एल्कली नहीं है? अगर आप एल्कली की डेफिनेशन याद करो तो जो O H minus aqueous solution में ना दे वो एक एल्कली नहीं है, राइट right? अगर आप यहां पर ध्यान से देखो तो N A O H बिल्कुल एक एल्कली है, K O H भी एल्कली है, C A O H whole twice भी एल्कली है, लेकिन कॉपर हाइड्रोक्साइड एक एल्कली नहीं है। तो मैम ऑप्शन डी जो है वो यहां पर हमारा करेक्ट आंसर होगा, right? Yes, perfect. Next question बेटा, which of the following is not a property of bases? Bases की कौन सी प्रॉपर्टी नहीं है? ठीक है, लास्ट से शुरू करते हैं। They are soapy to touch, yes they are soapy to touch, बार बार पढ़ चुके हैं हम ये। नेक्स्ट क्या बोलता है, they are good electrolytes, yes they are good electrolytes, they are good conductors of electricity as well. They have they have corrosive action, yes they have corrosive action, right. Last A option, they have a sour taste, they have a bitter taste, yes. तो यानी कि ऑप्शन ए यहां पर हमारा करेक्ट आंसर होगा। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसे ऐसे क्वेश्चंस आते हैं। अब ऐसे क्वेश्चंस क्या गलत करेंगे हम? एक नंबर भी नहीं छोड़ेंगे हम, सारे आंसर्स निकालेंगे। Perfect. Next, metal carbonates on heating gives its oxide which turns the litmus solution blue, showing that the nature of the oxide is. क्या बोल रहा है, ध्यान से देखो कि एक मेटल कार्बोनेट था, ऑन हीटिंग गिव्स एक ऑक्साइड। कोई भी एक मेटल कार्बोनेट था, let us से एक ऐसा कार्बोनेट था, उसको हीट किया तो कोई एक ऑक्साइड मिला। तो मान लो कि कोई ऑक्साइड मिला एम टू ओ, ठीक है, which turns the litmus solution blue. अब ये लिटमस सोल्यूशन को जो भी है ब्लू में कन्वर्ट कर रहा है, तो ब्लू में जो कन्वर्ट करता है वो क्या होता है? रेड को ब्लू में कौन करता है? बेस करता है। तो मैम ये तो कोई बेस करेगा, है ना? Yes, the nature of the oxide is basic, yes ma'am. तो यानी कि ऑप्शन बी जो है वो यहां पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ध्यान से बस क्वेश्चन को पढ़ना है, पूरी रिएक्शन आनी भी जरूरी नहीं है, बस क्वेश्चन को पढ़ो और समझो कि वो पूछना क्या चाह रहा है, right? Yes ma'am, perfect बेटा, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट देखो, generally the nature of a non metal oxide is. Ma'am ने आपको एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज बताई थी और इसको लिख लो अपने पास कि जब भी कोई मेटल ऑक्साइड होता है तो वो हमेशा बेटा बेसिक होता है नेचर में, और जब भी कोई नॉन मेटल ऑक्साइड होता है वो हमेशा एसिडिक होता है नेचर के अंदर, ठीक है। जब भी कोई मेटल ऑक्साइड होगा तो वो बेसिक होगा, जब भी कोई नॉन मेटल का ऑक्साइड होगा वो एसिडिक होगा नेचर के अंदर, ठीक है। तो ये पूछ रहा है कि एक नॉन मेटल का ऑक्साइड, तो मैम वो हमेशा एसिडिक होगा नेचर के अंदर, ठीक है। यस मैम, कोई दिक्कत नहीं है, परफेक्ट बेटा, बहुत ही बढ़िया। ऑप्शन ए यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर होगा। अब हम आ गए इंडिकेटर्स पे। इंडिकेटर्स के बारे में हम काफी चीजें तो पढ़ भी चुके हैं, बट थोड़ा और यहाँ पर हम देखते हैं। इंडिकेटर्स क्या बोलते हैं, that are chemicals which change their colour in the presence of acid और बेस। यस, इसकी बात कर चुके हैं हम। Indicators may be natural और synthetic, litmus, turmeric etcetera are examples of natural indicators.
Whereas methyl orange and phenolphthalein are the examples of synthetic indicators. तो आपको यहाँ पर इस तरीके से याद होना चाहिए कि नेचुरल इंडिकेटर्स के एग्जाम्पल्स क्या क्या हैं और आपके सिंथेटिक इंडिकेटर्स के एग्जाम्पल्स क्या क्या हैं। मिथाइल ऑरेंज और फिनोफ्थलीन आपके सिंथेटिक इंडिकेटर्स हैं और अगर आप टर्मरिक और लिटमस की बात करोगे तो वो आपके नेचुरल इंडिकेटर्स हैं। क्लियर है? Yes ma'am. Universal indicator is a mixture of certain indicators required proportions which show color change over a considerable P H range. Yes, perfect. आगे देखते हैं। अगेन आपके सामने पूरा का पूरा टेबल है कि इंडिकेटर होगा, एसिड सोल्यूशन होगा, न्यूट्रल में क्या होगा और सारी चीजें आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। ठीक है, यस मैम। तो इस टेबल को बेटा आपको गो थ्रू करना पड़ेगा। पीएच ऑफ, ये क्या है, P H of acids and bases for pure water and neutral solutions at twenty-five degrees Celsius, the concentration of H plus ion is ten raised to the power minus seven moles per liter. ठीक है, तो यानी कि ये बताना चाहते हैं कि H plus की concentration ten raised to the power minus seven moles per liter होती है। सेम यही concentration आपकी O H minus की भी होती है। क्लियर है? Yes, perfect. तो इस टेबल को गो थ्रू करना है, बिल्कुल करना है। It is again important. मैं जितने टेबल्स आपको दे रही हूँ that is the most important part of this session. Clear है? जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं मोस्टली वहीं से बनते हैं। जो पीएच होता है, जो आपका पीएच होता है वो इस तरीके से रिप्रेजेंट किया जाता है। अब अगर आप यहां पर देखो तो न्यूट्रल जो होता है वो सेवन पीएच होता है। ठीक है, सेवन से जो कम होते हैं वो आपका एसिडिक पीएच है और सेवन से ज्यादा जो है फोर्टीन तक वो आपका बेसिक पीएच होता है। ठीक है, अगर मैं कहती हूं कि किसी भी चीज का पीएच एट है तो यानी कि वो बेसिक है नेचर के अंदर। अगर मैंने बोला कि किसी भी चीज का पीएच टू है तो यानी कि वो क्या है, एसिडिक है नेचर के अंदर। तो आपको इस तरीके से पीएच से ये फाइंड आउट करना आना चाहिए कि which is acidic and which is basic and which is neutral, right. तो इस तरीके से आपको ये पीएच देखना आना चाहिए। कॉन्सेंट्रेशन, अगर मैं बोलती हूं कि मान लो पीएच थ्री है तो आप बोलोगे मैम एसिडिक है नेचर में। अगर एसिडिक है नेचर में तो यानी कि वहां पर H plus ions की कॉन्सेंट्रेशन बेटा ज्यादा है, क्योंकि H plus ions जितना ज्यादा दे पाए वही तो एसिड होता है। Yes ma'am. Similarly अगर मैम ने बोला कि पीएच ट्वेल्व है तो यानी कि बेसिक है नेचर के अंदर। यस मैम, अगर बेटा बेसिक है नेचर के अंदर तो यानी कि OH माइनस कॉन्सेंट्रेशन जो है वो ज्यादा है, राइट। Yes ma'am. तो इस तरीके से आपको पीएच देखना आना चाहिए। परफेक्ट, ये आपको पूरा टेबल दे रखा है, आप इसको गो थ्रू कर लो यार, किस तरीके से आपके सारे सारे पीएच जो है वो भी कुछ कुछ यहाँ पर लिखे हुए हैं। Perfect, you can go through this.
For neutral solutions H plus concentration is equal to O H minus concentration हमेशा, तभी तो वो न्यूट्रल है। यस मैम, अगर दोनों में से किसी की भी कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा होगी तो उसी के अकॉर्डिंग चेंज हो जाएगा, एसिडिक या बेसिक। आगे देखो, जैसे एसिडिक है तो H plus की कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा होगी, H plus की कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा होगी, और अगर बेसिक है तो O H minus की कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा होगी। Perfect. Importance of P H value, greater the concentrations of H plus ions, less will be the P H and more acidic is the solution, right? Yes, greater the concentration of H plus ion, उतना ज्यादा acidic होगा नेचर में, हमें समझ भी आ रहा है। P H scale is important only for dilute acids और bases, क्योंकि concentrated है तो उसमें तो बहुत ही ज्यादा H plus या बहुत ही ज्यादा O H minus है, तो इसलिए P H की बात dilute solutions के लिए ही की जाती है। Perfect. P H of a solution depends upon the temperature. Yes, P H जो है वो टेम्परेचर पे बहुत ज्यादा डिपेंड करता है, तो ये लाइन आपके लिए इंपॉर्टेंट है that it depends on the temperature, right. Approx P H of some common substances आपको गिवन है, ठीक है, देख लेते हैं। ये रहा टेबल, अगेन एक और टेबल आ चुका है आपके लिए। Thanks, thank me later, मतलब मुझे कमेंट सेक्शन में मुझे पता है आप सब बोलने वाले हो कि मैम ये क्या इतने टेबल्स दे दिया आपने, but let me tell you this is going to help you a lot. ठीक है, ये टेबल्स आपको बहुत ज्यादा हेल्प करने वाले हैं, इन्हीं से तो डायरेक्ट क्वेश्चंस बनते हैं। Concentrated H C L zero, gastric juice one point two, और इसी तरह से सभी के पी एच आपको दिए हुए हैं। बस एक बार आंखों से गो थ्रू कर लो कौन सा एसिडिक होता है कौन सा बेसिक होता है। एग्जैक्ट वैल्यू याद करने की जरूरत नहीं है, बोल रही हूं कि एग्जैक्ट वैल्यू याद करने की जरूरत नहीं है, थोड़ा सा गो थ्रू करो कि एसिडिक कौन से होते हैं बेसिक कौन से होते हैं, बस इतना। ठीक है, यस मैम, परफेक्ट बेटा। तो अगेन इंपॉर्टेंट लिख चुके हैं मैम, और अब हम क्वेश्चंस करने वाले हैं, राइट। क्या कहता है क्वेश्चन? न्यूट्रलाइजेशन is, बेटा न्यूट्रलाइजेशन क्या है, कौन सा प्रोसेस है न्यूट्रलाइजेशन? आयंस थे, एसिड ने बेस के साथ रिएक्ट किया और सॉल्ट बना, तो जब सॉल्ट बनता है तो नया कोई कंपाउंड बन रहा है, नए बॉन्ड बन रहे हैं, तो जब नए बॉन्ड बनते हैं तो एनर्जी रिलीज होती है, है ना? Yes ma'am, जब नए बॉन्ड्स बनते हैं तो एनर्जी रिलीज होती है, और जब एनर्जी रिलीज होती है तो डेल्टा एच जो होता है वो क्या होता है मैम? वो तो नेगेटिव होता है, तो यानी कि ये रिएक्शन क्या होगी? एक्सोथर्मिक होगी। जब भी किसी भी रिएक्शन में एनर्जी रिलीज होती है तो वो एक्सोथर्मिक रिएक्शंस होते हैं, और जब भी कोई नए बॉन्ड बनते हैं तो एनर्जी रिलीज होती है। तो अगर सॉल्ट बन रहा है तो यानी कि एनर्जी रिलीज हो रही है, और इसीलिए कहा जाता है that neutralization reactions are exothermic process, यहां पर एनर्जी रिलीज होती है। क्लियर है? यस, वेरी गुड बच्चे, very good. Next question, Which of the following solutions conduct electricity? कौन इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करेगा? चलो ऑप्शंस देखते हैं। यूरिया सोल्यूशन, क्या यूरिया आपका डिसोसिएट हो सकता है? नहीं मैम, ऑर्गेनिक कंपाउंड है, नहीं डिसोसिएट हो सकता। ग्लूकोज सोल्यूशन, नहीं मैम, ऑर्गेनिक कंपाउंड है, नहीं डिसोसिएट हो सकता। सोडियम हाइड्रोक्साइड सोल्यूशन, बेटा N A O H की बात हो रही है, तो yes ma'am N A O H बिल्कुल डिसोसिएट हो सकता है, एक स्ट्रॉन्ग बेस है, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है, तो अगर ये डिसोसिएट होगा तो इसके केस में फ्री आयंस आएंगे, फ्री आयंस चार्ज कैरियर्स, तो यस ये इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करेगा, तो ऑप्शन बी जो है वो आपका यहां पर करेक्ट आंसर होगा। तो देख रहे हो जो प्रीवियस क्लासेस में पढ़ा है वो सब अब वन बाय वन यूज होता जा रहा है, ठीक है। अब इधर देखो यार, antacid tablets usually contain, antacids कहां पे यूज होते हैं? जब एसिडिटी होती है। यस, जब एसिडिटी होती है तो मम्मा एंट एसिड देती है, और वो एंट एसिड क्या होगा? अगर एसिड है तो उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए एंट एसिड बेस होगा ना, नेचर में बेसिक होगा। यस मैम, तो यहां पर देखो बेसिक नेचर में अगर आप एंट एसिड्स की बात करते हो तो बेटा वो आपका मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड होता है। मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड जो होता है वो आपका एंट एसिड्स में एंट एसिड की तरह यूज किया जाता है, right. C O H whole twice तो लाइम वाटर था ना, यस मैम परफेक्ट। तो यहां से हमें M G O H whole twice जो है वो हमारा करेक्ट आंसर मिल गया, राइट, परफेक्ट। आगे बढ़ते हैं। Again, which of the following acids is present in sting of ants and bees? बेटा sting of ants and bees में जो स्वेलिंग होती है उसमें दो तरह के acids होते हैं, मैंने आपको बताया था। फॉर्मिक एसिड बहुत ज्यादा लार्ज अमाउंट में होता है, लेकिन थोड़ा सा आपका मिथेनोइक एसिड भी होता है। तो यानी कि यहां पर हमारा जो करेक्ट आंसर होगा वो both A and B, that is both one and two, option C आपका करेक्ट आंसर होगा। जो भी आपकी बी स्टिंग या फिर एंट स्टिंग होती है उसके अंदर दो तरह के acids होते हैं, formic acid and methanoic acid. Formic acid बहुत ज्यादा लार्ज अमाउंट में होता है, तो कई जगहों पे आपको सिर्फ फॉर्मिक एसिड सुनने मिलेगा, बट कुछ अमाउंट में मेथेनोइक एसिड भी होता है। क्लियर है? Yes ma'am, perfect. आगे देखते हैं। Deviations from ideal behavior will be more if the gas is subjected to। देखा, मैंने कहा था कि प्रीवियस सेशंस के भी क्वेश्चंस आने वाले हैं ताकि रिवीजन बनता रहना चाहिए। यस, तो बताओ इसका answer, deviations from ideal behavior will be more. अगर आप आइडियल बिहेवियर से डेविएट कर रहे हो तो यानी कि आपका टेम्परेचर होगा कम और प्रेशर होगा ज्यादा। तो ऑप्शन कहाँ है? टेम्परेचर होगा कम, low temperature and high pressure. Ma'am option A जो है वो हमारा करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि अगर टेम्परेचर बहुत ज्यादा है, प्रेशर बहुत कम है, तो मॉलिक्यूल्स दूर दूर जाएंगे, इंटरेक्शंस होंगी नहीं उनमें, इंटरेक्शंस नहीं होंगी तो वो एक आइडियल गैस की तरह बिहेव करेंगे। लेकिन अगर टेम्परेचर कम हो जाए, प्रेशर ज्यादा हो जाए, तो मॉलिक्यूल्स पास आ जाएंगे, इंटरेक्शंस होने लगेंगी, तो आइडियल बिहेवियर नहीं शो कर पाएंगे, राइट। यस, तो ऑप्शन ए यहां पर आपका करेक्ट आंसर होगा।
Which of the following acids is present in sting of ants और bees? Again same question आ गया यार, मैम अभी तो निकाला था, सी। यस, आगे बढ़ते हैं। The addition of a base in water, जब आप एक बेस को वाटर में डालते हो तो क्या होता है? जब आप एक बेस को वाटर में डालते हो तो OH माइनस की कॉन्सेंट्रेशन बढ़ जाती है, तो यानी कि पीएच बढ़ जाना चाहिए, सेवन से ज्यादा हो जाना चाहिए, तो increases the pH of the solution. Yes, तो ऑप्शन सी यहां पर आपका करेक्ट आंसर होना चाहिए, राइट? यस मैम, परफेक्ट बच्चे, इसी तरह से क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। What is the range of pH in human body? बेटा ह्यूमन बॉडी का जो पीएच होता है वो न्यूट्रल टू बेसिक होता है, तो ह्यूमन बॉडी का पीएच आपको याद होना चाहिए that it will be from seven to seven point eight. In fact ये seven to seven point four eight के आसपास ही होता है, but seven to seven point eight भी हम बोल सकते हैं। This is the most accurate answer. इन चार ऑप्शंस में से अगर बेटर ऑप्शन होता तो seven to seven point four eight, seven point five के आसपास आपका करेक्ट आंसर आना चाहिए, राइट? यस, तो यहां से ऑप्शन डी हम अपना करेक्ट आंसर बोल सकते हैं। परफेक्ट, आगे बढ़ते हैं। सॉल्ट की बात करते हैं। सॉल्ट्स बेटा सारे के सारे ही स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं, कंप्लीटली डिसोसिएट होते हैं। एसिड और बेस रिएक्ट करते हैं तो सॉल्ट बनता है, राइट? तो देख लो, salt are compounds formed by partial और total replacement of the ionizable hydrogen atoms of an acid by a metallic ion और एन अमोनियम आयन। ठीक है, एक एसिड ने बेस ने रिएक्ट किया एसिड के साथ सॉल्ट बना, बेस ने रिएक्ट किया एसिड के साथ सॉल्ट बना, बहुत क्लियर है। और दोनों के दोनों ही, ये भी स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है, कंप्लीटली डिसोसिएट होगा, ये भी स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है, कंप्लीटली डिसोसिएट होगा। A salt is an ionic compound which dissociates in water to yield a positive ion other than hydronium ion and a negative ion other than a hydroxyl ion. Clear है? Yes, perfect. आगे देखते हैं। फैमिली ऑफ सॉल्ट्स, सॉल्ट्स की फैमिली क्या है थोड़ा सा इसके बारे में पढ़ना है। Salts having the same positive और negative radicals are said to belong to the same family. Family of sodium salts क्या होंगे? N A C L, N A two S O four, N A N O three, यानी कि जहां पर आपका मेटल जो हो वो सेम हो, वो एक फैमिली ऑफ सॉल्ट होता है, ठीक है। सिमिलरली अगर आप फैमिली ऑफ क्लोराइड आयंस की बात करोगे तो N A C L, K C L, M G C L, जहां पर आपके आयन सेम हो जाए वो आपकी क्लोराइड आयन की फैमिली हो जाएगी। सिंपल सी चीज है, जिसकी भी फैमिली पूछी है वो कॉमन होना चाहिए, कोई दिक्कत इसमें है ना? यस मैम, परफेक्ट बेटा। आगे देखते हैं यूजेस ऑफ कॉमन सॉल्ट। अब आपको यहाँ पर बहुत सारे यूजेस दिए गए हैं, अगेन ये यूजेस इंपॉर्टेंट है, इन्हीं यूजेस से क्वेश्चन आएगा तो मैम फिर से आपके लिए एक और टेबल रख दे रही है इंपॉर्टेंट लिख के, ठीक है। As a raw material for making a large number of chemicals in industry like sodium hydroxides, sodium carbonate, sodium bicarbonate. अब हमें समझ आ रहा है कि सोडियम कार्बोनेट क्या होता है, सोडियम बाइकार्बोनेट क्या होता है, right? Yes. In cooking food, as preservatives in pickle, in curing meat and fish, yes, इन सभी में आपके सॉल्ट्स यूज होते हैं, ठीक है। In manufacture of soap, in melting of ice, in making unshrinkable Wool, washing soda, sodium carbonate. तो यानी कि इसके बहुत सारे यूज है। अगेन बेटा यहाँ पर ये जो भी नाम आ रहे हैं प्लीज इन नामों को याद कर लेना, इनके फॉर्मूलाज याद कर लेना, इन्हीं से क्वेश्चन बनते हैं, इन्हीं से क्वेश्चन बनते हैं, इसीलिए आपको ये टेबल्स यहाँ पर प्रोवाइड किए गए हैं। क्लियर है? यस मैम, परफेक्ट बेटा। यहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो मैं आपको बता देती हूँ that P H जो होता है वो कैलकुलेट किया जाता है as minus log of H plus. हमेशा जो भी आपको H plus की कॉन्सेंट्रेशन दी हो उसका नेगेटिव लॉगरिथम लोगे तो आपको P H मिलेगा। अगर इसी तरह से मैं आपसे पूछूं कि P O H कैसे कैलकुलेट करोगे तो कहोगे ma'am minus log of concentration of O H minus कर दो तो आप P H P O H calculate कर सकते हो। और हमेशा बेटा P H plus P O H जो होता है किसी भी एक कंपाउंड का टोटल इक्वल टू फोर्टीन होता है, ठीक है। तो यानी कि अगर किसी का पीएच आपको पता है तो आप उसका पीओएच निकाल सकते हो, अगर आपको किसी का पीओएच पता है तो आप उसका पीएच भी निकाल सकते हो एक ही पर्टिकुलर कंपाउंड के लिए, ठीक है। ऐसा नहीं है कि एक ए कंपाउंड है एक बी कंपाउंड है, इसका पीएच निकाल लिया और इसका पीओएच निकाल लिया और ऐड करके कह रहे हो मैम फोर्टीन क्यों नहीं आ रहा, ऐसा नहीं करना है। सेम कंपाउंड का अगर आप पीएच भी निकालोगे और पीओएच भी निकालोगे तो वो हमेशा फोर्टीन के इक्वल आएगा, ठीक है। क्लियर है? Very good. तो ये तीन बड़ी इंपॉर्टेंट चीजें हैं, परफेक्ट। अब क्वेश्चंस कर लेते हैं। Question practice, yes. The negative logarithmic value of hydrogen ions is called, negative logarithm value of hydrogen ions, H plus ions, that is P H. Yes ma'am, तो हम उसको P H बोलते हैं। अगर हाइड्रोक्सिल आयंस बोला होता तो फिर P O H हो जाता, right? Yes ma'am, perfect. Next, acids react with bases to give salts. Yes ma'am, तो सॉल्ट्स हो जाएगा, ऑप्शन सी हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा। क्या बात कर दी यार, बहुत इजी, बहुत easy question. What is the P H value of pure water? Pure water neutral होता है यार, और इसलिए हम कहते हैं कि प्योर वाटर का पीएच सेवन होता है। प्योर वाटर का पीएच सेवन होता है क्योंकि प्योर वाटर न्यूट्रल होता है। Yes ma'am, perfect, yes. आगे देखो, ओके, हम आज के सेशन के एंड पर आ चुके हैं, राइट right? तो I hope आज का सेशन आपको इंटरेस्टिंग लगा होगा। बहुत सारे टेबल्स हैं जो आपको गो थ्रू करने हैं एंड वो बहुत इंपॉर्टेंट भी हैं क्योंकि क्वेश्चंस वहीं से बनते हैं, राइट right? कुछ क्वेश्चंस जो आपसे अगर फर्स्ट टाइम में नहीं हुए हैं तो टेबल्स को गो थ्रू करो, दो या तीन दिन बाद फिर से क्वेश्चंस को ट्राई करो, तभी आपकी प्रैक्टिस मैक्सिमम होगी, माइंड में चीज़ें रिटेन होंगी। सो, मुझे तो बहुत मजा आया। Thank you so much for this amazing session and do let me know comment section के अंदर कि आपको आज का सेशन कैसा लगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन में, तब तक पढ़ते रहो। ऑल the very best, जय हिंद।